ओके गाइस, तो सैमसंग ने अपने दो और नए स्मार्टफोन के लिए Android 14 with One UI 6.0 की स्टेबल अपडेट INDIA में रिलीज़ कर दी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि कौन से स्मार्टफोन के लिए अपडेट रिलीज़ किया गया है, क्या कुछ इंप्रूवमेंट्स और फीचर्स के साथ अपडेट जो है ना वो रिलीज़ किया गया है, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट होने वाली, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। उसके साथ साथ वीडियो में कुछ भी पसंद आती हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला अपडेट जो रिलीज किया गया वो यहाँ पे Samsung Galaxy A52s 5G smartphone के लिए अपडेट रिलीज किया गया। बात करें इसके अपडेट फाइल के बारे में तो 2322.49 MB की अपडेट फाइल दी गई है। 1 नवंबर 2023 का सिक्योरिटी पैच इंक्लूड किया गया है। साथ ही साथ ये अपडेट जो है ना वो INDIA में रिलीज किया गया है। बाकी इस अपडेट के अंदर हमें OneUI 6.0 with Android 14 की सभी New features जो है वो इंक्लूड मिल जाती है। दोस्तों मैंने इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, एक एक फीचर्स आपको जो है वो मैंने एक्सप्लेन कर रखा है एक अलग सी वीडियो में। नो, वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो आई बटन में वीडियो की लिंक दी गई है, आप उसे सिंपली वॉच कर सकते हो। साथ ही साथ जिन भी A52s 5G user को अभी तक OneUI 6.0 की अपडेट नहीं मिली है दोस्तों, उन सभी यूजर्स को जो है वो एक हफ्ते के अंदर अंदर तक ये अपडेट जो है वो मिल जाएगी। आपको क्या करना है, सॉफ्टवेयर अपडेटर ऐप में चेकआउट करते रहना है, आपको किसी भी दिन किसी भी वक्त जो है वो अपडेट मिल जाएगी। अगला update Samsung Galaxy M34 5G smartphone के लिए रिलीज किया गया है। बात करें इसके अपडेट फाइल के बारे में तो 2277.50 MB की अपडेट फाइल दी गई है। 1 नवंबर 2023 का सिक्योरिटी पैच इंक्लूड किया गया है। साथ ही साथ इस अपडेट के अंदर हमें OneUI 6.0 with Android 14 की सभी New features जो है वो मिल जाती है। एंड ऑफकोर्स ये अपडेट जो है वो INDIA में रिलीज किया गया। तो M34 5G smartphone है आपके पास तो आप अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर अपडेट ऐप में चेकआउट करो, फाइनली अपडेट मिल चुकी होगी और अभी तक अपडेट नहीं मिली है तो आपको यहाँ पे 4 से 5 दिन का वेट करना है और इन 4 से 5 दिनों में अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर अपडेट ऐप में चेकआउट करते रहना है, किसी भी दिन किसी भी वक्त जो है वो अपडेट मिल जाएगी। बाकी इस अपडेट के फीचर्स के ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो आई बटन में वीडियो की लिंक दी गई है, आप उसे सिंपली वॉच कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे OneUI 6.0 में काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स जो है ना वो हमें देखने के लिए मिलती है, तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को इसके बाद जरूर से जरूर देख लेना। तो यही दो स्मार्टफोन के लिए सैमसंग ने INDIA में OneUI 6.0 की स्टेबल अपडेट रिलीज कर दी है। तो आज की इस नई वीडियो में यही कुछ इन्फॉर्मेशन थी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।